ओम श्री अनन्त कोटी ब्रह्मान नायक राजा धिराज योगी राज पार ब्रह्म श्री सचिदा अनन्द समर्सत गुरू साइनात महराज की जय हो हे प्रिय भक्तों आज श्री साइस चरित्र का अध्याए 26 का पठन होने जा रहा है आई हम सब भक्त मिलकर बाबा के श्रीचनों में प्रार्थना करते हैं कि ये अध्याए सभी के चित में उत्रे सभी को इस अध्याए का लाब हो आईए अब अध्याए शुरू करते हैं पहला भक्त पंत दूसरा हरिश्चंद्र पितले और तीसरा गौपाल आमडेकर की कताएं इस श्रिष्टी में स्थूल सुक्षम चेतन और जड़ आदी जो कुछ दिष्टी गोचर हो रहा है वह सब एक ब्रह्म है और इसी एक अद्वित्ये वस्तू ब्रह्म को ही हम भिन-भिन नामों से संभोधित करते तता भिन-भिन दिष्टियों से देखते हैं जिस प्रकार अंधेरे में पड़ी हुई एक रसी या हार को हम ब्रह्म वश सर्प समझ लेते हैं उसी परकार हम समस्त पद्दार्तों के किवल भाहिय सरूप को ही देखते हैं ना कि उनके सत्य सरूप को एक मात्र सद्गुरु ही हमारी दिष्टी से माया का आवरन दूर कर हमें वस्तों के सत्य सरूप का यत्थार्थ में दर्शन करा देने में समर्थ हैं इसलिए आओ हम श्री सद्गुरु साई महाराज की उपासना कर उनसे सत्य का दर्शन कराने की प्रार्थना करें जो की ईश्वर के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है सरपतम आंतरिक पूजन श्री हमाटपंत उपासना की एक सरवर्था नमीन पद्दती बताते हैं वे कहते हैं कि सद्गुरु के पाद प्रक्षालन के निमित आनंद अश्रु के उश्न जलका परियोग करो उन्हें सत्य प्रेम रूपी चंदन का लेप कर दन विश्वास रूपी वस्त्र पहनाओ तथा कोमल और एकाग्र चित रूपी फल उन्हें अरपित करो भाव रूपी बुक्का उनके श्री मस्तक पर लगा भक्ती की कच्छनी बांद अपना मस्तक उनके चड़नों पर रखो इस प्रकार श्री साई को समस्त आबुशनों से विभूशित कर उन्हें अपना सरवस्व निछावर कर दो उश्णता दूर करने के लिए भाव की सदा चमर डोलाओ इस प्रकार आनंद दायक पुजन कर उनसे प्रार्थना करो हे प्रभु साई हमारी प्रवर्ती अंतर मुखी बना दो सत्ते और असत्ते का विवेक दो तथा सांसारिक पद्धार्थों से आसकती दूर कर हमें आत्मनवूती प्रदान करो हम अपनी काया और प्राण आपके श्रीचरणों में अरपित करते हैं हे प्रभु साई मेरे नेत्रों को तुम अपने नेत्र बना लो ताकि हमें सुक और दुख का अनुभव ही ना हो हे साई मेरे शरीर और मन को तुम अपनी इच्छा नुकोल चलने दो तथा मेरे चंचल मन को अपने चर्णों की शीतल चाया में विश्राम करने दो अब हम इस अध्याई की कताओं के और आते हैं पहली खता है भक्त पंत एक समय एक भक्त जिनका नाम पंत था और जो एक अन्य सद्गुरू के शिश्य थे उन्हें श्रीडी पधारने का सोभग्य प्राप्त हुआ उनके श्रीडी आने की इच्छा तो ना थी परन्तु मेरे मन कचु और है विधाता के कचु और वाली कहावत चरितार्थ हुई वे रेल पश्चिम रेल वे द्वारा यात्रा कर रहे थे जहां उनके बहुत से मित्रवे संबंदियों से अचानक ही भेट हो गई जो की श्रीडी यात्रा को ही जा रहे थे उन लोगों ने उनसे श्रीडी तक साथ साथ चलने का प्रस्ताव किया पंत यह प्रस्ताव अस्वेकार ना कर सके तब वे सब लोग बंबई में उत्रे और पंत रिरार में उतर अपने सद्गुरु से शिरिडी परस्थान करने के अनुमती लेकर तथा आवश्यक खर्च आदी का प्रबंद कर सब लोगों के साथ रवाना हो गए वे प्राते काल वहां पहुँच गए और लगबक ग्यारा बजे मस्जिद को गए वहां पुजनार्थ भक्तों का एकत्रित समुदाय देख सब को अधी प्रसनता हुई परंतु पंत को अचानक ही मूर्चा आ गई और वे बेसुद होकर वहीं गिर पड़े तब सब लोग भयवित होकर उन्हें स्वस्थ करने के समस्थ उपचार करने लगे बाबा की कृपा से और मस्तक पर जल के चीटे देने से वे स्वस्थ हो गए और ऐसे उठ बेटे जैसे की कोई नींद से जगा हो त्रिकालग्य बाबा ने यह सब जानकर की यह अन्य गुरु का शिश्य है उन्हें अभेधान देकर उनके गुरु में ही उनके विश्वास को द्रण करते वे कहा की कैसे भी आओ परंतु भूलो नहीं अपने ही स्थम्भ को द्रणता पूर्वक पकड़ कर सदेव स्थिर हो उनसे अभिन्यता प्राब करो पंत तुरंत इन शब्दों का आशे समझ गए और उन्हें उसी समय अपने सत्गुरु की स्मृति हो आई उन्हें बाबा के इस अनुगरह की जीवन भर स्मृति बनी रही शिरी हरीश चंदर पितले बंबई में एक शिरी हरीश चंदर पितले नामक सदग्रहस्त थे उनका पुत्र मिर्गी रोग से पीडे था उन्होंने अनेक प्रकार की देशी वेविदेशी चिकितसाएं कराई प्रन्तु उनसे कोई लाभ ना हुआ अब केवल यही उपाय शेश रह गया था कि किसी संत के चरण कमलू की शरण ली जाए पंद्रवे अध्याय में बतलाया जा चुका है कि शरी दाजगणू के सुमधूर कीरतन से शरी साही बाबा की कीरती बंबई में अधिक फैल चुकी थी पितले ने भी सन 1910 में उनका कीरतन सुना और उन्हें ग्यात हुआ कि शरी साही बाबा के केवल कर इसपर्ष तथा दिष्टी मात्र से ही असाध्य रोग समूल नश्ट हो जाते हैं तब उनके मन में भी शरी साही बाबा के शुब दर्षन की तीर इच्छा जागरत हुई यात्रा का परबंद कर भेट देने है तू फलों की टोकरी लेकर पत्नी और बच्चों सहित्वे शरीडी पधारे मस्जिद पहुँचकर उन्होंने चरणवंधना की तथा अपने रोगी पुत्र को उनके श्री चरणों में डाल दिया बाबा की दिष्टी उस पर पढ़ते ही उसमें एक विचित्र परिवर्तन हो गया बच्चे ने आखे फेर दी और बेसुद होकर गिर पड़ा उसके मूँ से जाग निकलने लगी तथा शरीर पसीने से भीग गया और ऐसी आशंका होने लगी कि उसके प्राण निकलने ही वाले हैं यह देखकर उसके माता पिता अत्यंत निराश होकर घवराने लगे बच्चे को बहुदा थोड़ी मूर्चा तो अवश्य आ जाया करती थी परन्तु यह मूर्चा दीर्ग काल तक रही माता की आखों से आसों की धारा बह रही थी और वै दुख ग्रसित हो आंतर नाद करने लगी कि मैं ऐसी इस्तिती में हूँ जैसे की एक वेक्ती चोरों के धर से भाग कर किसी घर में प्रविष्ट हो जाए और वै घर ही उसके उपर गिर पड़े तब बाबा ने सांतावना देते वे कहा कि इस प्रकार प्रलाप ना कर धैर्रे धारन करो बच्चे को अपने निवास्थान पर ले जाओ वेह आदा घंटे के पश्चाथ होश में आ जाएगा तब उनने बाबा के आदेश का तुरंद पालन किया बाबा के वचन सत्य निकले जैसे ही उसे वाड़े में लाया लाये की बच्चा स्वस्थ हुआ और पितले परिवार पती पत्नी वे अन्ने सब लोगों को महान हर्श हुआ और उनका संदह दूर हो गया श्री पतले अपनी धर्म पत्नी सहित बाबा के दर्शन को आये और अती विनम्र होकर आदर पूर्वनक चरण बंदना कर पाद सेवन करने लगे मन ही मन वे बाबा को धन्यवाद दे रहे थे तब बाबा ने मुस्कुरा कर कहा कि क्या तुमारे समस्त विचार और शंकाय मिट गई जिने विश्वास और धेरे है उनकी रक्षा श्री हरी अवश्य करेंगे श्री पितले एक धनाडे वेकती थे इसलिए उन्होंने अधिक मात्र में मिठाई बाटी और उत्तम फल तथा पान बीड़े बाबा को भेट किये श्री मती पितले सातिक बृतिव की महिला थी वे एक स्थान पर बैट कर बाबा की और प्रेम पूर्ण दिष्टी से निहारा करती थी उनकी आखों से प्रसंता के आशों गिरते थे उनका म्रदू और सरल सभाव देखकर बाबा अती प्रसंद हुए इश्वर के समान ही संत भी भक्तों के आधीन है जो उनकी शरन में जाकर उनका अनन्य भाव से पूजन करते हैं उनकी रक्षा संत करते हैं श्रीडी में कुछ दिन सुख पूर्वक वैतीत कर पितले परिवार ने बाबा के समीब मस्जिद में जाकर और चरन मंदना कर श्रीडी से परस्तान करने की अनुमती मांगी बाबा ने उन्हें उदी देकर आशिरवाद दिया पितले को पास बुला कर वे कहने लगे बापू पहले मैंने तुम्हें दो रुपए दे थे और अब मैं तुम्हें तीन रुपए देता हूँ इन्हें अपने पूजा ग्रह में रखकर नित्ते इनका पूजन करो इससे तुमारा कल्यान होगा श्री पितले ने उन्हें प्रसाद सरूब ग्रहन कर बाबा को पुने साश्टांग प्रणाम किया तथा आशीश के लिए प्रार्थना की उन्हें ये विचार भी आया कि प्रतम अवसर होने के कारण मैं इसका अर्थ समझने में असमर्थ हूँ कि दो रुपे मुझे पहले कब दिये थे वे इस बात का इस्पश्टी करण चाहते थे परंतु बाबा मौन ही रहे बंबई पहुँचने पर उन्हें अपनी व्रद माता को शिरीडी की विस्तरत वारता सुनाई और दो रुपे की समस्या भी उनसे कही उनकी माता को भी पहले पहले तो कुछ समझ ना आया परंतु पूरी तरह विचार करने पर उन्हें एक पुरानी घटना की स्मृती हो आई जिसने ये समस्या हल कर दी उनकी व्रद माता कहने लगी की जिस प्रकार तुम अपने पुत्र को लेकर शिरी साहीं बाबा के दर्शनार्थ गए थे ठीक उसी प्रकार तुम्हें लेकर तुम्हारे पिता अनेक वर्शों पहले अकल कोड महराज के दर्शनार्थ गए थे महराज पूर्ण सिद्ध, योगी, त्रिकालग्य और बड़े उदार थे तुम्हारे पिता परम भक्त थे इस कारण उनकी पूजा स्विकार हुई तब महराज ने उन्हें पूजनार्थ दो रुपे दिये थे जिनकी उनने जीवन परियंत पूजा की उनके पश्चाद उनकी पूजा यथाविदी ना हो सकी और वे रुपे खो गए कुछ दिनों के उपरांत उनकी पूर्ण विस्मृती भी हो गई तुम्हारा सो भाग्य है जो श्री अकलकोड महराज ने साहिरूप में तुम्हें अपने करतव्यों और पूजन की स्मृती कराकर आपत्तियों से मुक्त कर दिया है अब भविष्ये में जागरुक रहकर समस्त शंकाएं और सोच विचार छोड़कर अपने पूर्वजों को स्मरण कर रिवाजों का अनुसरन कर उत्तम प्रकार का आचरन अपनाओ अपने कुलदेव तता इन रुपेओं की पूजा कर उनके यथार्थ स्वरूप को समझो और संतों का आशिरवाद ग्रहन करने में गर्व मानो श्री साई समर्थ ने दया कर तुमारे हिर्दे में भक्ती का बीजारोपन कर दिया है और अब तुमारा करतव्वे है कि तुम उसकी वृद्धी करो माता के मधूर वचनामरत का पान कर श्री पितले को अत्यंत हर्श हुआ उन्हें बाबा की सर्वकालग्यता विदित हो गई और उनके श्री दर्शन का भी महत्व ग्यात हो गया इसके पस्चातवे अपने वेवार में अधिक साबदान हो गए श्री आमडेकर पुने के श्री गोपाल नारायन आमडेकर बाबा के परमभक्तों में से एक थे जो ठाने जिला और जवहार स्टेट के आपकारी विभाग में दश वर्शों से कारे कर रहे थे वहां से सेवा निव्रती होने पर उन्होंने अन्य नोकरी ढूंडी परंतु वे सफल ना हुए तब उन्हें दुरबाग्ये ने चारों और से घेर लिया जिससे उनकी आर्थिक स्थिती और भी अधिक दयनी हो गई ऐसी परिस्थिती में उन्होंने साथ वर्श व्यतीत किये वे प्रतिवर्श श्रिडी आते और अपनी दुख दाई कथा अवारता बाबा को सुनाय करते थे सन 1916 में तो उनकी सिती और भी अधिक चिंता जनक हो गई तब उनने श्रिडी जाकर आत्म हत्या करने की ठानी इसलिए वे अपनी पत्नी को साथ लेकर श्रिडी आये और वहाँ दो मास तक ठहरे एक रात्री को दिक्षित वाड़े के सामने एक बैलगाडी पर बैठे बैठे उनने कुए में गिर कर प्रानांत करने का और साथ ही बाबा ने उनकी रक्षा करने का निश्चे किया वही समीप ही एक भोजणाले के मालिक श्री सगुन मिरुनायक ठीक उसी समय बाहर आकर उनसे इस प्रकार वारता लाप करने लगे कि क्या आपने कभी श्री अक्कल कोट महराज की जीवनी पड़ी सगुन से पुस्तक लेकर उनने पढ़ना प्रारम किया पुस्तक पढ़ते पढ़ते वे एक ऐसी कथा पर पहुँचे जो इस प्रकार थी श्री अक्कल कोट महराज के जीवन काल में एक वेक्ती असाध्य रोग से पीड़ित था जब वे किसी प्रकार भी कष्ट सह ना सका तो वे बिलकुल निराश हो गया और एक रात्री को कुई में कूद पड़ा तक्षण ही महराज वहां पहुँच गए और उनने स्वयम हाथों से उसे बाहर निकाला वे उसे समझाने लगे कि तुमें अपने शुब अशुब कर्मों का फल अवश्य ही भोगना चाहिए यदि भोग अपुर्ण रहे गया तो पुनर जनम धारन करना पड़ेगा इसलिए मृत्यू से ये श्रेशकर है कि कुछ काल तक उन्हें सहिन कर पूर्व जनमों के कर्मों का भोग समाप्त कर सदैव के लिए मुक्त हो जाओ यह सामयक और उप्युक्त कथा पड़कर आमडेकर को महान अश्य हुआ और वे द्रवित हो गए यदि इस कथ इसे का दोरा उन्हें बाबा का संकेत प्राप्त नहा ऊता तो अभी तक उनका प्रणांत हो ही गया होता बाबा की व्या पक्ता और दया लुता देखकर उनका विश्वास्त द्रण हो गया और वे बाबा के परम्भक्त बन गए। उनके पिता श्री अक्कलकोड महराज के शिश्य थे और बाबा की इच्छा भी उन्हें उन्हें के पत्चिनों का अनुसरन करने की थी। बाबा ने उन्हें आशिरवाद दिया और अब उनका भाग्य चमक उठा। उन्होंने जोतिश शास्त्र के अध्यन में निपुणता प्राप्त कर उसमें बहुत उन्नती कर ली और बहुत सा धन अर्जित करके अपना शेश जीवन सुक और शान्ती पूर्वक व्यतीत किया। श्री सद्गुरु साइनाथा परनमस्तु शुवं भवतु ओम साइराम।